कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा बसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं bhagya guru कार्यक्रम। bhagya guru कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि आज की पंचांग की क्या स्थिति है, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, कौन सी तिथि है, कौन सा नक्षत्र है, कौन सा योग है, मुहूर्त कब है, राहु काल कब है, दिशाशूल कब है, ये सारी बातें आपको बताऊंगा। बारह राशियों के भी बारे में बताऊंगा कि आज की बारह राशियां क्या कहती हैं, कौन वैज्ञानिक बनेगा, कौन चिकित्सक बनेगा, कौन अधिवक्ता बनेगा, कौन साहित्यकार बनेगा, कौन पत्रकार बनेगा, किसको रियल एस्टेट प्रॉपर्टी से लाभ मिलेगा, कौन व्यापारी बनेगा, किसको आयात निर्यात से धन मिलेगा, किस अंक के प्रयोग करने से आपका भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपको बड़ी सफलता मिलेगी, सावधानी क्या बरतने, उपाय क्या करने, सारी बातें बताऊंगा। गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा, जिनका जन्मदिन है उसके भी बारे में बताऊंगा और दर्शकों के प्रश्नों का उत्तर भी दूंगा। आप देखते रहिए bhagya guru कार्यक्रम। अब आइए हम बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है 31 अगस्त 2023, दिन है गुरुवार। सूर्योदय हो चुका है सवेरे पाँच बज के सत्तावन मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को छः बज के चौवालीस मिनट पर, चंद्रोदय होगा शाम को सात बज के चौदह मिनट पर, चंद्रास्त होगा सुबह पाँच बज के छप्पन मिनट पर। आज चंद्रमा रहेगा कुंभ राशि में। शुक्ल पक्ष है, पूर्णिमा तिथि है, शतभिषा नक्षत्र है, सुकर्मा योग है। शुभ मुहूर्त है सुबह ग्यारह बज के छप्पन मिनट से लेकर के दोपहर बारह बज के छियालीस मिनट तक। राहु काल है दोपहर एक बज के छप्पन मिनट से लेकर तीन बज के बत्तीस मिनट तक। दक्षिण दिशा का दिशाशूल है। आज आपको एक बात का ध्यान रखना है कि दिशाशूल में यात्रा नहीं करना है। दिशाशूल में यात्रा अगर करना चाहते हैं तो एक दिन पूर्व प्रस्थान निकाल के तब यात्रा करें। राहु काल में कोई भी कार्य नहीं करना है और अगर कोई भी नया कार्य करते हैं तो शुभ मुहूर्त में ही करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। अब हम बात करते हैं आज के महामंत्र की। आज का जो महामंत्र है ओम ग्राम ग्रीम ग्रौम सह गुरुवे नमः। ये जो महामंत्र है देवगुरु बृहस्पति का है। यदि आपकी कुंडली में बृहस्पति की स्थिति खराब है और बृहस्पति के नाते आपको तमाम हेल्थ, वेल्थ, पढ़ाई लिखाई, कैरियर, संतान, दाम्पत्य जीवन को लेकर के अगर आपको परेशानी हो रही है, ऐसे परिस्थिति में इस महामंत्र का जप करना आपके लिए लाभप्रद रहेगा। यदि आपकी कुंडली में बृहस्पति नीच का है, एक चार सात दस भाव में बैठा है और कहते हैं कि स्थान करोति जीवत हानि, बृहस्पति स्थान बैठा स्थान की हानि करता है, ऐसे में इस मंत्र का अगर आप जप करते हैं तो आपके लिए फायदेमंद होगा। यदि किसी की विवाह नहीं हो रहा है, वैवाहिक समस्या को लेकर परेशान है, तो आप इस महामंत्र का जप करें, कम से कम एक माला, तीन माला और 21 बृहस्पतिवार इस मंत्र का जप करना आपके लिए फायदेमंद रहेगा। अब हम बात करेंगे बारह राशियों के बारे में कि आज की बारह राशियां क्या कहती हैं।
किसका भाग्योदय होगा, कौन विदेश जाएगा, किसको आयात निर्यात से धन धन मिलेगा, किसकी माली हालत अच्छी होगी, किसकी पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी, दाम्पत्य जीवन किसका अच्छा होगा, किसको महिला मित्र से सहयोग मिलेगा, किसको उच्च प्रशासनिक अधिकारियों से सहयोग मिलेगा, किसको राजनीति में बड़ा लाभ मिलेगा, कौन वैज्ञानिक बनेगा, कौन वकील बनेगा, कौन इंजीनियर बनेगा, सारी बातें बताऊंगा। किस रंग के प्रयोग करने से आपका भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपको बड़ी सफलता मिलेगी, सावधानी क्या बरतनी, उपाय क्या करना है। आइए शुरुआत करते हैं मेष राशि की। जो मेष राशि के जातक हैं, आज आपको आर्थिक क्षेत्र में किया गया प्रयास सार्थक होगा, आर्थिक लाभ होगा और अर्थ की स्थिति आपकी मजबूत होगी। न्यायालय में अगर कोई भी वाद विवाद चल रहा हो तो सबको विजयश्री मिलेगी, मान सम्मान मिलेगा, पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी, संततियों से मन प्रसन्न रहेगा, आपके कर्म क्षेत्र में विस्तार होगा, पदोन्नत होने की संभावना बन रही है, माली हालत अच्छी होगी, पिता से थोड़ा वैचारिक मतभेद हो सकता है, भाग्य से सारा कार्य संपन्न होगा, भाग्य आपके पक्ष में तो भाग्य अनुकूल है। खूब मेहनत करिए, बड़ी सफलता मिलेगी। जितना बड़ा टास्क टारगेट ओरिएंटेड कार्य करेंगे उतनी बड़ी सफलता मिलेगी। सावधानी क्या बरतनी है, आज आपको अपने गुस्से पर नियंत्रण रखना है। उपाय क्या करना, सूर्यदेव की आराधना करें और आज भगवान भोलेनाथ की आराधना करना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है एक, शुभ रंग है केसरिया, लक मीटर है सात, हरे कृष्ण। अब हम बात करेंगे वृष राशि की। जो वृष राशि के जातक हैं, आज आपकी आर्थिक स्थिति सुदृढ़ होगी, नया वाहन खरीद सकते हैं, प्रगति होगी, पारिवारिक समस्याओं का समाधान होगा, संतान से मन प्रसन्न रहेगा, पदोन्नत होने की संभावना बन रही है, पिता के सहयोग से सारे कार्य संपन्न होंगे। आज जो आपका बहुत दिनों से संघर्ष चला रहा है, संघर्ष समाप्त होगा, व्यापारिक स्थिति अच्छी होगी, व्यापार नए तरह के कार्य करेंगे, आयात निर्यात से धन मिलेगा, पदोन्नत होगी, सरकारी जॉब मिलने की संभावना बन रही है, राजनीति में बड़ी जिम्मेदारी मिलेगी और माता पिता को लेकर के चिंता समाप्त होगी, पत्नी का सुख और सहयोग मिलेगा, पत्नी का मेंटल मॉरल इमोशनल सपोर्ट मिलेगा। सावधानी क्या बरतनी है, पिता की सलाह को लेकर के ही किसी नए कार्य की शुरुआत करें। उपाय क्या करना है, नीला वस्त्र दान करें और गरीब व्यक्ति को खाना खिलावें। ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करें। शुभ अंक है दो, शुभ रंग है सफेद, लक मीटर है आठ, हरे कृष्ण। बात करते हैं मिथुन राशि की। जो मिथुन राशि के जातक हैं, आज आपकी धन की स्थिति शानदार होगी, परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य होने का योग बन रहा है। भाई बहनों के लिए यह कालखंड बहुत अच्छा है, नए तरह के कार्य मिलेंगे, माता पिता का सुख मिलेगा, रोजी रोजगार के नए अवसर मिलेंगे, माली हालत अच्छी होगी, पत्नी से थोड़ा वैचारिक मतभेद हो सकता है, रोग और शत्रु परास्त होंगे, माता पिता का सुख मिलेगा, दूर देश की यात्रा होगी, कई महत्वपूर्ण कार्य होने की संभावना बन रही है। सावधानी क्या बरतनी, गुस्से पर नियंत्रण रखें। आज भगवान विष्णु जी की आराधना करें। शुभ अंक है दो, शुभ रंग है सी ग्रीन, लक मीटर है आठ, हरे कृष्ण। बात करते हैं कर्क राशि की। जो कर्क राशि के जातक हैं, आज आपको अपनी स्थिति को, मन को नियंत्रण में रखने की जरूरत है, क्योंकि आप बेवजह तनाव पाल लेते हैं, टेंशन की एजेंसी है। तनाव में होने के नाते आपके बने हुए काम बिगड़ जाते हैं और आप वाद विवाद में पड़े रहते हैं, जिससे आपका समय बर्बाद होता है। तो वाद विवाद से बचें, दूर देश की यात्रा हो सकती है, कटु भाषा बोलने से परहेज करें।
माली हालत अच्छी होगी, परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य होने का योग बन रहा है, मन आपका प्रसन्न रहेगा। रोग और शत्रु परास्त होंगे, विरोधी ध्वस्त होंगे, षड्यंत्रकारी विफल होंगे, दाम्पत्य जीवन में उत्तरोत्तर सुधार होगा, पत्नी का सुख मिलेगा, नए मेहमान के आगमन की संभावना बन रही है। सावधानी क्या बरतनी है, उतावलेपन में कोई कार्य न करें। उपाय क्या करना है, ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है दो, शुभ रंग है सफेद, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं सिंह राशि की। जो सिंह राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए बड़ा अच्छा है। नए तरह के कार्य करेंगे, प्रगति होगी, आपकी सारी महत्वाकांक्षाएं पूर्ण होगी, मान सम्मान पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी। अचानक दूर देश की यात्रा हो सकती है जिससे मन आपको उद्विग्न हो सकता है। पत्नी से थोड़ा वैचारिक मतभेद रहेगा, वाद विवाद की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। छोटी छोटी बात को लेकर आप तनाव की स्थिति हो सकती है, तो इससे बचें। माली हालत सशक्त होगी, परिवार में थोड़ा सा तनाव बढ़ सकता है, तो अपने को कंट्रोल करिए, झगड़ा वाद विवाद से बचिए, मध्यम मार्ग अपनाइए। संतान की प्रगति से मन खुश रहेगा। आज कोई नौकरी मिल सकती है, खर्च अधिक होने से तनाव हो सकता है, तो खर्च पर कंट्रोल करिए। सावधानी क्या बरतनी है, वाद विवाद से बचें। सूर्य की आराधना करना आपके लिए अच्छा रहेगा। ओम ओम घृणि सूर्यान्म इस मंत्र का जप करें। शुभ अंक एक, शुभ रंग है केसरिया, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं कन्या राशि की। जो कन्या राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है। आज आपको मान सम्मान मिलेगा, पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी, आपकी दूरदर्शी योजनाएं पूर्ण होंगी, आर्थिक स्थिति सशक्त होगी, इंडस्ट्री खोल सकते हैं, वाहन खरीदने का अवसर मिलेगा, भूमि भवन जमीन खरीद सकते हैं। रोग और शत्रुओं से थोड़ा तनाव हो सकता है, अपने को थोड़ा सा सकारात्मक सोचने की जरूरत है। आप बहुत नेगेटिव थॉट में चले जाते हैं जिसके नाते आप परेशान होते हैं। गुप्त धन की संख्या में वृद्धि होगी, संतान सुख मिलेगा। अपने अतीन्द्रिय ज्ञान की बात माने, किसी की बहकाव में ना आवे, किसी की बातों में ना आवे और खर्च पर नियंत्रण करें। सावधानी क्या बरतनी है, अपनी योजनाएं गुप्त रखें। उपाय क्या करना है, गौशाला में गाय को हरा चारा खिला में अच्छा रहेगा। शुभ अंक छः, शुभ रंग है हरा, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं तुला राशि की। जो तुला राशि के जातक हैं, आज आपका मान सम्मान पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी, दाम्पत्य जीवन में सुधार होगा, पत्नी का सुख मिलेगा, भूमि भवन जमीन जायदाद खरीद सकते हैं। आपके लिए दिन आज का बेहतरीन है। प्रॉपर्टी को लेकर के आपकी समस्याओं का समाधान होगा। रियल एस्टेट और प्रॉपर्टी से आज आपको अच्छा लाभ मिलेगा, पिता का सुख मिलेगा और अत्यधिक खर्च से मन उद्विग्न हो सकता है, तो खर्च पर कंट्रोल करिए, जो परेशानी है उसको दूर करिए और अपनी समस्याओं का समाधान कैसे करें उस पर सेल्फ रिव्यू करने की जरूरत है। सावधानी क्या बरतनी है, व्यय पर नियंत्रण रखें। उपाय क्या करना, जरूरतमंद व्यक्ति को भोजन करावें। शुभ अंक है दो, शुभ रंग है नीला, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। जो वृश्चिक राशि के जातक हैं, आज आपको प्रचुर मात्रा में धन लाभ मिलेगा, रियल एस्टेट प्रॉपर्टी से लाभ मिलेगा। यदि आज आप कोई पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए फायदेमंद होगा। माली हालत अच्छी होगी, भाई बहनों का सुख मिलेगा, पिता से मार्गदर्शन मिलेगा और नए रोजी रोजगार को लेकर के आपके मन में परेशानी होगी वो सब दूर होगा, आपकी परेशानियां समाप्त होगी। पदोन्नत के साथ साथ नौकरी मिलने की भी संभावना बन रही है। छोटी छोटी बातों से बचने की जरूरत है, बेवजह परेशान न हो। सावधानी क्या बरतनी है, गुस्से पर नियंत्रण रखें।
और छोटी छोटी बात को लेकर एकदम परेशान न हो, इरिटेट हो, दूसरे की सलाह को माने। उपाय क्या करना, आज पीली हल्दी की गांठ अपने पर्स में रखें। शुभ अंक है नौ, शुभ रंग है पीला, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं धनु राशि की। जो धनु राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए बेहतरीन है। आज आपको अपने गुस्से पर कंट्रोल करने की जरूरत है। परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य होगा, कई महत्वपूर्ण कार्य हो सकता है, उसका प्रबल योग बन रहा है। परिवार में मांगलिक कार्य होने का योग बन रहा है। दूर देश की यात्रा होगी, प्रयासरत कार्यों में बड़ी सफलता मिलेगी। नौकरी एवं रोजी रोजगार के क्षेत्र से काफी लाभ मिलेगा। पदोन्नत होने की संभावना, जो परेशानियां दूर होंगी, आय के संसाधनों में वृद्धि होगी, बड़े बड़े कार्य होने की संभावना बन रही है। माली हालत अच्छी होगी, परेशानी दूर हो सकती है और नया कार्य कर सकते हैं। शासन सत्ता सरकार से लाभ मिलेगा, पॉजिटिव पॉलिटिक्स से लाभ मिलेगा, राजनीति में बड़ी उपलब्धि मिलेगी। सावधानी क्या बरतनी है, गुस्से पर नियंत्रण रखें। उपाय क्या करना, बंदरों को केला खिलावें। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है केसरिया, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं मकर राशि की। जो मकर राशि के जातक हैं, आज आपके रुके हुए कार्य संपन्न होंगे। कई क्षेत्रों से धन मिलेगा, कई महत्वपूर्ण योजनाएं संपन्न होंगी। लेखन कार्य से धन मिलेगा, फिल्म बना सकते हैं, कहानी लिख सकते हैं, साहित्य सृजन से बड़ा नाम होगा। आज आपको पुरस्कार मिल सकता है। पत्नी से थोड़ा अनबन हो सकता है, नेत्र की पीड़ा हो सकता है। ज्ञात व्यक्ति से व्यापार कोई भी न करे तो पैसा डूब सकता है। नौकरी मिलने की प्रबल योग बन रहा है। आवेश में आके कोई कार्य न करें। आपकी जो माली हालत खराब है वो अच्छी होगी। सावधानी क्या बरतें, क्रोध में आकर कोई कार्य न करें, गुस्से पर नियंत्रण रखें। उपाय क्या करना, सरसों के तेल का दीपक जलावें। आज आपके लिए शुभ अंक है चार, शुभ रंग है हल्का ग्रे, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं कुंभ राशि की। जो कुंभ राशि के जातक हैं, आज आपको लाभ मिलेगा। आपकी महत्वाकांक्षी योजनाएं पूर्ण होंगी, दूर देश की यात्रा होगी, रोग और शत्रु परास्त होंगे। अपने को शत्रुओं से, रोग से घिरे हुए महसूस करेंगे, लेकिन आत्मबल से आप काफी आपके स्वास्थ्य में सुधार होगा, दाम्पत्य जीवन में सुधार होगा, जीवन संगिनी का मेंटल मॉरल इमोशनल सपोर्ट मिलेगा। पत्नी की हेल्थ को लेकर के चिंता दूर होगी, अज्ञात स्रोत से धन आएगा। आज आपका नाम बढ़ेगा, आपका मन प्रफुल्लित रहेगा, पराक्रम से धन लाभ मिलेगा, संतान सुख मिलेगा, आय के अनेक प्रकार के स्रोत से धन आएगा। सावधानी क्या करें, खर्च पर नियंत्रण करें। उपाय क्या करना, संकट मोचन हनुमान जी की आराधना करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है चार, शुभ रंग है लाल, लक मीटर है नौ। हरे कृष्ण। बात करते हैं अंतिम राशि मीन की। जो मीन राशि के जातक हैं, आज आपका दिन बहुत शानदार है। अपने पिता से आज आपको लाभ मिलेगा, संतान सुख मिलेगा, जीवन साथी का सहयोग मिलेगा, कई महत्वपूर्ण कार्य होने की संभावना बन रही है। और छोटी छोटी बात को लेकर परेशान न हो। आज आप तनाव में आ सकते हैं, तो तनाव से दूर रहें, हेल्थ पर ध्यान रखें, गुस्सा पर नियंत्रण करें। पदोन्नत के साथ नई नौकरी मिल सकती है। आज आपकी नौकरी में परिवर्तन का योग बन रहा है। पुराने मित्रों के मिलने से मन खुश रहेगा। शिक्षा के क्षेत्र में बड़ी उपलब्धि हो सकती है। सावधानी क्या बरतनी है, दिल के बजाय दिमाग से निर्णय लेना हितकर रहेगा। उपाय क्या करना है, पीला वस्त्र मंदिर में दान करें। शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है पिंक, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। अब हम बात करेंगे गुरु के नुस्खे की। आज हम आपको दो महत्वपूर्ण उपाय बताएंगे।
जिससे आपकी नौकरी लग सकती है, जो परेशानियां दूर होंगी, आपका हेल्थ और वेल्थ ठीक होगा और घर में उत्तरोत्तर विकास होगा, प्रगति होगा। और दूसरा उपाय मैं बताऊंगा कि अगर आप कहीं भी जा रहे हैं, आप परेशान हैं, कोई भी कार्य आपका नहीं हो रहा है और जिस कार्य में इन्वॉल्व नहीं उसमें आपको बदनामी हो रही है, परेशान हो जा रहे हैं और लगता है कि आपका कार्य हो नहीं रहा है, तो आप उसके लिए भी बताऊंगा ताकि आपको कोई परेशानी न हो। तो यदि मान लीजिए कि आप कोई कार्य नहीं किए और आपको बेवजह अपयश मिल गया, आप परेशान हो रहे हैं, आपका मन चिंतित है, शरीर में इचिंग हो रही, खुजली हो रही है, आप परेशान हैं, आर्थिक स्थिति को लेकर के परेशान हैं, तो आप एकदम मत चिंतित होइए। आज आपको क्या करना है कि भगवान श्री गणेश की आराधना करनी है। मंत्र लिख लीजिए, ओम गौरी पुत्राय श्री गणेशाय नमः। इस मंत्र का जप करना और भगवान श्री गणेश को दुर्वा अर्पित करनी है। यह कार्य आप करें, आपके लिए अच्छा रहेगा, इससे आपकी परेशानियां दूर होंगी। दूसरा उपाय यह है कि आप पंचमेवा का खीर बनाइए और उससे कम से कम 21 बुधवार पंचमेवा के खीर से गंग गणपते नमः इस मंत्र से भगवान श्री गणेश को प्रसाद भी अर्पित करिए और हवन भी करिए ताकि आपका अच्छा हो, परेशानियां दूर हों। तो भगवान श्री गणेश की कृपा से सारे कार्य संपन्न होते हैं, शुभ मांगलिक कार्य होता है, हेल्थ वेल्थ ठीक रहता है, प्रतिकूल ग्रह भी अनुकूल फल देते हैं। तो अगर आप यह करते हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। अब हम बात करेंगे आज के दिन जन्मे जातकों के बारे में। आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनके जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, ढेरों शुभकामनाएं। आपका जन्मदिन शुभ हो, मंगलमय हो, आपको प्रगति करिए, आगे बढ़िए, आपका चतुर्दिक विकास हो, आपका हेल्थ और वेल्थ अच्छा हो, आपकी मनोरथ भगवान भोलेनाथ की कृपा से पूर्ण हो। Happy birthday. माता पिता का सुख मिलेगा, रियल एस्टेट प्रॉपर्टी से लाभ मिलेगा। यह वर्ष आपके लिए काफ़ी लाभप्रद रहेगा। उत्तरोत्तर विकास, जो आपकी महत्वाकांक्षाएं हैं, ड्रीम प्रोजेक्ट है, सब इस वर्ष पूरा होगा। आपकी माली हालत अच्छी होगी, यह वर्ष आपके लिए गोल्डन होगा और बहुत सारे जो रुके हुए कार्य संपन्न होंगे। माता पिता का सुख मिलेगा, प्रॉपर्टी, घर, गाड़ी बनवा सकते हैं, एकेडमिक करियर अच्छा रहेगा। जनवरी से लेकर जून तक का कालखंड आपके लिए शानदार है। उत्तरोत्तर प्रगति, विकास, राजनीतिक लाभ, विज्ञान के क्षेत्र में बड़ा कार्य कर सकते हैं। जो भी प्लान करेंगे उसमें आपको बड़ी सफलता मिलेगी। जुलाई से लेकर दिसंबर तक उत्तरोत्तर प्रगति होगी, माली हालत अच्छी होगी, घर बनवाएंगे, गाड़ी खरीदेंगे, उच्च पद प्राप्त होगा, महिला मित्र का सहयोग मिलेगा, उच्च पदाधिकारी बनेंगे, पदोन्नत होगी। सावधानी क्या बरतनी है, खान पान पर नियंत्रण करें। उपाय क्या करना, भगवान विष्णु जी की आराधना करें, ओम श्रीम श्री नमः इस मंत्र का जप करें और क्या करें कि श्री सूक्त का पाठ करें। पुनः एक बार आपको जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, ढेरों शुभकामनाएं, हैप्पी बर्थडे। bhagya guru कार्यक्रम में बस आज इतना ही। फिर हम आपसे कल इसी समय इसी वक्त मिलेंगे। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त।